अपना इंशुरेंस वाला इस plan combination में आपको 16-25 साल तक समय समय पर पैसा मिलता रहता है जिससे आप समय की मां के अनुसार अपने बच्चों की अच्छी पढ़ाई उनके होस्टल में रहने खाने आदी खर्चों के लिए आपको पैसे मिलते रहते हैं वक्त जैसे जैसे बीता है हमारे बच्चे बड़े ह होने लगते हैं और धीरे धीरे वो जीवन के उस मोड पर आ जाते हैं जहां उन्हें हाइर एजुकेशन के लिए दुसरे शहर में जाना पड़ता है जिसके कारण पैरेंट्स को अधिक खर्च करना पड़ता है उस समय ये प्लैन एक रेगुलर इंकम देता है जिससे कि उनक इस साल में आपको मिलेंगे थ्री लाक रुपी सतरवे साल में थ्री लाक अठारवे साल में थ्री लाक उनिस साल में थ्री लाक बीस साल में थ्री लाक इकिस साल में फोर लाक फिफ्टी तू थाउजन बाइस साल में फोर लाक फिफ्टी तू थाउजन तैस साल में फोर ला के लिए इस्तमाल कर सकते हैं और उसके बाद 25 साल जो आपको पैसा मिलेगा वो अपने पच्चे की शादी में इस्तमाल कर सकते हैं आइए समझते हैं इस प्लान कॉमिनेशन में हमने कौन-कौन से प्लान यूज किया है हमने इसमें थ्री टाइम्स जीवन लाग यानि टेवल नमर 936 यूज किया है पहले में 10 साल पैसा जमा करके 16 साल में पैसा मिलेगा और मैंने इसमें सम एश्योड लिया है 8,10,000 रुपीज सेकिन टाइम 15 साल पैसा जमा करके 21 साल पैसा मिलेगा और इसमें सम एशूर्ड होगा 8,20,000 और थर्ड में 16 साल पैसा जमा करके 25 साल पैसा मिलेगा और इसमें सम एशूर्ड होगा 8,00,000 पहली बार जब 10-16 वला प्लैन लिया है जो जीवन लाव है उसमें हमने सम एश्योड 8,10,000 रुपीज लिया है इसकी मेचुर्टी पांच इंस्टॉल्मेंट में सैटलमेंट आप्शन से मिलती है जो की 16 साल से लेकर 20 साल तक हर साल 3,00,000 रुपे के रूपे आपको मिलती है दूसरी बार जब आप दुबारा से जीवन लाव 936 टेबल नमबर लेते हैं जिसमें आपको 15 साल पैसा जमा करके 21 साल में लेगा इसमें सम एश्योड हमने 8,20,000 रुपीज लिया है इसकी मेश्योटी को भी सेटल्मेंट ऑप्शन से चार इंस्टॉल्मेंट में लिया जाएगा जिसमें 21 साल से लेकर 24 साल तक 4 साल तक लगातार 4,52,000 रुपीज मिलेंगे इसके बाद थर्ड ऑप्शन में आपको सेम 16 साल पैसा जमा करके 25 साल मिलेगा जिसका समयश्योड मैंने 8,00,00 रुपीज लिया है और इसमें आपको 25 साल में मेश्योटी मिलती है और जो मेश्योटी मिलती है वो है 21,00,00 इस प्लैन कॉंबिनेशन में आपको पहले साल से लेकर 10,00 साल तक हर महीने 13,000 रुपीज की बचत करनी है उसके बाद 11,00 साल से लेकर 15,00 साल तक हर महीने आपको 7,000 रुपी की बचत करनी है उसके बाद 16,00 साल से लेकर 25,00 साल तक आपको हर महीने 3,200 रुपीज की बचत करनी है यानि overall देखा जाए तो आपको लगबग हर दिन 338 रुपीज की बचत करनी है वो भी पूरे 16 साल तक So thank you friends, इस वीडियो से related किसी भी query के लिए आप मुझे comment section में comment करिए और इसे like, subscribe और share करना न भूलिए Thank you for watching, please like, subscribe, share and press the bell icon